बहुत मजा, बहुत बहुत कितना बतैबो तोरा, बहुत ठीक लगा है जी, एकदम झकास लगा हुआ, लगा हुआ कि बिना खैले पीले एकदम जितना देखी हम सब चैनल के सब्सक्राइब ना करिहा, कहा कि bildrwa ke papa के यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिहा।
का करी नींदे ना
के के जितना भी देख रहे हैं बाबू सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल खा ले ही मतलब ए, कि काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं।
रुपया कमा के हम
बड़ी सब ताना मारल थीन जी, कहलथिन कि साला झोटा बढ़ैले हो बाबूजी के बेच दही एक कट्ठा।
अरवल जिला पढ़ली गे रानिया नाही ह लगल गे नौकरिया।
पैसा उसा हमर बाबूजी ना देलथुन, कोई नहीं तो नाता ना देलथुन। एक हजार रुपया देलथुन, जहानाबाद पढ़ा ली तीन गो दोस्त।
कि बेटी गे पायल पहिन बगिया मत जइहे गे।
नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं मनचाहा न्यूज़, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम अक्सर आपको बताते हैं, लेकिन आज जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बताने वाला हूँ, आप ज़रूर कहेंगे कि हाँ बिल्कुल मैं नया था। तो चलिए हम आज आपको अपने नए मेहमान से मिलाने वाले हैं, जिन्होंने यूट्यूब और साथ ही भोजपुरी में का कहें तो काफ़ी नाम कमा चुके हैं, मेहनत भी इनकी काफ़ी अच्छी है और आए दिन या हर किसी के दिलों में बसते हैं। तो चलिए आपको मिलाते हैं अपने नए मेहमान से। सबसे पहले आपका स्वागत है और हमारे दर्शकों को अपना परिचय बताइए।
Thank you. जितने भी मनचाहा चैनल को आप सब देख रहे हैं, सब कोई के गोड़ छू के गोड़ लग रहे हैं।
सबसे पहले आप ये बताइए कि Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में आप काफ़ी पॉपुलर चेहरा हैं और ये सब इतना फेम, इतनी पब्लिसिटी मिलना कैसा लगता है आपको?
बहुत अच्छा लगता है और सब पब्लिक का आशीर्वाद है कि मगही भाषा में, भोजपुरी में बहुत प्यार दुलार देते हैं। ए, बहुत मज़ा आता है। कभी जोकर बना देते हैं, कभी बकरी चरा देते हैं, तो कभी दर्जी बन जाते हैं, कभी कुछ भी करते हैं, कभी पढ़े चले जाते हैं स्कूल में, मतलब पूरा का पूरा गांव का चीज़ करते हैं, बड़ा मज़ा आता है हमको।
कहें तो Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में इनको bildrwa ke papa के नाम से जाना जाता है, ऐसे आपका रियल नाम क्या है?
रियल नाम Omprakash Akela है, लेकिन प्यार से लोग bildrwa ke papa कहते हैं, वो एक अलग टाइटल है।
जी, अ, Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में इस उम्र में पापा कहलाना एक ऐसा कैसा लगता है?
<laughs> पापा कहलाना मतलब रियली में पापा नहीं है, लेकिन हम एक कॉमेडी बनाते थे पहले, तो नाम रख दिए थे अपना आपको कि हम bildrwa ke papa हैं, तो फेमस कर दिए लोग। लोग पूछते हैं कि शादीशुदा है, तो शादीशुदा नहीं है अभी।
जी जी जी। तो सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए कि आप कौन से ज़िले के रहने वाले हैं?
हमें बिहार अरवल ज़िला से हैं, लेकिन लोग जानते हैं जहानाबाद से। जहानाबाद में पढ़ाई किए और सियान हो गए, इतना बड़ा हुए और आज यहाँ तक हैं, अभी पटना रहते हैं।
जी जी। Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में काम करना और यहाँ का अनुभव कैसा लगा है अभी तक आपको?
बहुत मज़ा, बहुत बहुत कितना बतैबो तोरा, बहुत ठीक लगा है जी, एकदम झकास लगा हुआ, लगा हुआ कि बिना खैले पीले एकदम नींदे ना आवा हवा, बिना खैले पीले काम कर रही हो एकरा में भोजपुरी में।
तो Bhojpuri इंडस्ट्रीज़ में आपको खेसारी लाल या पवन सिंह जी के साथ काम करने का मौका मिला है?
हाँ, खेसारी भैया के साथ किए हैं और पवन भैया के साथ बहुत जल्दी फिल्म में हम आएंगे, एक कॉमेडी के रूप में आएंगे।
अ, कैसा अनुभव था उन लोगों के साथ काम करने में?
बहुत मज़ा आया। मतलब पहले सोचते थे कि उन लोग तो स्टार हैं क्या, लेकिन मिल करके लगा कि नहीं, उन लोग जो हैं हम भी कर सकते हैं और पब्लिक का आशीर्वाद रहेगा तो ज़रूर मतलब फिल्म मतलब बात चल रहा है दो चार गो फिल्म के, एकदम रोल निभाएंगे जो अपना करते हैं।
कुछ कॉमेडी आप हमारे दर्शकों के लिए कुछ करके दिखाइए ताकि जो यूट्यूब पे काफ़ी पॉपुलर है आपका।
कॉमेडी पॉपुलर है, मतलब लेडीज के वॉइस। तो कही थी कि का करी बाजी, जितना देखी था हम सब चैनल के सब्सक्राइब ना करिहा, कहा कि bildrwa ke papa के यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिहा, के के जितना भी देख रहे हैं बाबू सब्सक्राइब करिएगा इस चैनलवा के। इस टाइप का कॉमेडी बनता है। लेकिन अब खास करके हम गांव देहात का चीज़ उठा उठा कर गा रहे हैं। कभी मास्टर वाला गाना, ए, मारबा त मारा गुरुजी छड़ी टूटतो तोरो, बहुत प्यार दुलार मिला। एक काला बंदर गाना गाए हैं हम, ए, कि काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, ऑफर में सरकारी नौकरी वाले हैं। बहुत प्यार मिला, मतलब सत्तर मिलियन उस गाना को प्यार मिला, एकदम करिया बन गए हैं।
जी जी।
और बहुत सारा गीत है।
इस उम्र में भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में आना, जहाँ पे लोग आजकल, अ, कहें तो गवर्नमेंट जॉब देखते हैं, माँ पापा चाहते हैं कि कोई बड़ा पद पे जाए, इस इंडस्ट्रीज में आकर कितना चुनौती आपने सामना किया है और कैसा लग रहा है अभी तक?
हाँ जी, मैंने तो कहता हूँ कि से गवर्नमेंट है और सरकारी नौकरी बीएससी कर ले, आईटीआई कर ले, बाबूजी बड़ी मार मारल थी पढ़े लागी, पढ़ के नौकरी ले, तब न पढ़ लिए हम, हम गाना गावे पर ध्यान दिलिए, गाना गैली तो आज बाबूजी के दूगो रुपया कमा के दिए, पैसा छोड़ा हमरा जो गांव के औरत चाची लोग दीदी लोग बहन लोग सब जितना दे हथिन प्यार तो मन गदगद हो जाए है। वो हमारा नौकरी से भी ज़्यादा लगा हुआ, एकदम बड़ा मजा बाबा। नौकरी नौकरी मेरे लिए नहीं है, मेरे लिए पब्लिक का आशीर्वाद है। नौकरी में कोची कमाएंगे चालीस पचास हज़ार रुपया, लेकिन कौन जानेंगे, पापा जानेंगे, मौसा जानेंगे, नाना ना जानेंगे, नानी जानेंगे कि फलाना नौकरी कर रहा है।
जब आप यूट्यूब पे इतने फेमस नहीं थे तो गांव और फैमिली, आपके दोस्त लोग कैसा आपके साथ बिहेव करते थे?
बड़ी सब ताना मारल थीन जी, कहलथिन कि साला झोंटा बढ़ैले हो, बाबूजी के बेच दही एक कट्ठा। आ जब प्यार दुलार मिले लगलै तब जाई गाँव वाला, तो गाँव वाला भी बहुत सपोर्ट कर हथिन, अब पूरा प्यार दुलार देथिन, कहथिन ना बेटा, पीठ ठोका हथिन कि बहुत बढ़िया किया, रोज़ यूट्यूब पर गाना देखते हैं, फलना फलना गाना देखते हैं, और बहुत आशीर्वाद मिलता है। पापा के तरफ से बहुत प्यार मिलता है, पहले ना मिलता था, पहले पिटाते थे लाठी डंडा से, गारी बात सुनते थे कि जो तू हमरा तार दे ले सीधे।
अभी जो आपका कितने साल से आपका भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में कदम है और कितना अनुभव है यहाँ का?
देखिए मन तो था एकदम, मतलब कि हम तीसरा क्लास में पढ़ते थे जहीं से गाना गाते थे स्कूल में, लेकिन जा कर के पैसा वैसा बाबूजी नहीं देते थे, तो जा कर के सक्सेस किए। मतलब हम दो हज़ार उन्नीस छठा महीना में एक गाना गाए मगही गीत अपने से लिख करके नेहा फिल्म से, वो गाना हिट कर गया मेरा, सामाजिक है कि अरवल जिला पढ़ली गे रानिया नाही।
जी जी, उसका दो लाइन हमारे दर्शकों को।
हाँ लगल गे नौकरिया, हाँ पटना जिला पढ़ली गे रनिया, नहीं अलग गे नौकरिया, जहानाबाद पढ़ली गे रनिया, लागी हाँ गेलौ गे नौकरिया। ये जीवन का पहला गीत था और पहला गीत गाए थे पढ़ते पढ़ते किसी तरह से पैसा जुगाड़ करके। आज बहुत सारा गीत गाते हैं, बेटी के गीत बढ़िया बढ़िया गाते हैं, बहुत प्यार दुलार मिलता है।
उसका दो लाइन हमारे दर्शकों के लिए।
बेटी के फेमस गीत जहाँ भी जाते हैं, चाहे जागरण होवे चाहे किसी भी तरह का प्रोग्राम होता है, लेकिन वहाँ के महिला लोग, चाची लोग फरमाइश करते हैं कि अजी bildrwa ke papa से गीतिया गाओ ना बेटी वाला, तो एक लाइन सुना देते हैं।
जी जी।
<clears throat> मिट्टी के चीज़ है कि बेटी गे पायल पहिन बगिया मत जाई है गे, अब बेटी गे पायल पहिन बगिया मत जाई है गे, अब बेटी गे बगिया में दूल्हा हाया न जानो हाथुन गे, तो बेटी गे पनावा खिला के मनवा मोहले थुन गे, आ बेटी गे बोलेरो पा बैठा के लेके चल जाई थुन गे। इस तरह का बहुत गीत है, कितना सुना है, बहुत गीत।
अब ये जानना चाहूँगा कि जब आप इस इंडस्ट्रीज़ में कदम रख रहे थे, उस समय आपकी फैमिली का जो सपोर्ट था, पैसे कितने लोग सपो आर्थिक तंगी कैसी थी, लोग कितना सपोर्ट करते थे पैसे से आपकी फैमिली?
पैसा उसा हमार बाबूजी ना देलथुन, कोई नहीं तो नाता ना देलथुन। एक हजार रुपया देलथुन, जहानाबाद पढ़ बा तीन गो दोस्त, आ एक हजार में एक महीना पढ़ भी ले बा, आ रूम रेंट भी दे देली बा, खा पी ले बा। कोचिंग तो फ्री रहा जी, सबके गाना गा देली सर लोग के ट्यूशन में तो फ्री रहा, लेकिन उतने में कर ले। आज सबके आशीर्वाद है भैया लोग के कि आज एक से डेढ़ लाख खर्चा हो जाए पटना में, तैयो मतलब फर्क ना पड़े, काहे कि इतने सब भीवरे भगावत हथिन, सब गानवे के मिलियन नया नया चैनल से दे हथिन, तो दो रुपया कमा के हमहू खा ले हिए।
मतलब काफ़ी कहें तो एक अच्छा अनुभव होता है, अंदर से कहें तो खुशी भी मिलती है, गर्व भी महसूस होता है कि ऐसे परिवार से निकलना जहाँ पे लोग अमूमन कहें तो ठीक से देखते नहीं हैं और फिर इतना आगे बढ़ना, अभी तक का सफ़र बहुत अच्छा रहा है।
आ हम्म। परिवार तो सीधे कहथिन कि पहले पैसा ना देली कि नौकरी लेबे तू, नौकरी लेवे ला जितना प- पढ़े के नाम पर बाबूजी फलना फीस लग रहा है तो ले जाओ बेटा, पैसा मिलता था लेकिन गाना गावे ला ना। आज बहुत सपोर्ट करते हैं पापा मम्मी भैया सब लोग करते हैं, सब सपोर्ट करते हैं।
जी जी। जाते जाते हमारे दर्शकों से आप क्या कहना चाहेंगे?
सबको इसे यही कहना चाहते हैं कि सबको हमको गलती सलती को माफ़ करिएगा, आशीर्वाद दुलार प्यार दीजिएगा और इस चैनलवा को सब्सक्राइब करिएगा। बक पागल कहें के लालू डरे वाला हो। अरे लालू यादव के स्मार्ट सिटी नहीं चाहिए, लालू यादव के जितने भी फैंस हैं इस चैनलवा को सब्सक्राइब कर। बक पागल।
मैंने सुना है कि अ, अक्सर ही का कई कई ऐसे चुनावी सभा होती है जहाँ पे आप ए, लालू यादव जी का कुछ कुछ अपना आवाज़ भी निकालते हैं। तो लालू यादव जी का आवाज़ निकालना ये कैसे अनुभूति थी, कैसे आपने सीखा था?
देखिए, यहाँ इसका कारण यह है कि हम मतलब जहानाबाद में पढ़ते थे और सभा जब होता था आरजेडी का तो लोग सपोर्ट करते थे हमको। मतलब आरजेडी का जितना भी नेतागण हैं, हमारे गया जिला से सुरेंद्र यादव जी बहुत सपोर्ट किए हैं सबसे पहले। और जब वो मंच पर उतारे हमको, हम गाना गाए थे कि पलटू निकना कैला मरद के देला काम टोकरी के, आ पुलिस में ले लह छोकरी के ना। सॉरी माफ़ करिएगा, हम मतलब बचपन में ही गाना गाए थे, बचपन मतलब दो तीन साल पहले। वहाँ से स्टेज पर जब हम प्रचार किए आरजेडी को, तो आज हमारा तेजस्वी भैया, तेज प्रताप भैया और जितने भी आरजेडी के समर्थक हैं सब बहुत प्यार करते हैं और मतलब बड़ा बड़ा प्रचार करते हैं आरजेडी के हम। और कोई नेता उता में हम ना जब हुआ, हमारा राजनीति भी पसंद नहीं, लेकिन वहाँ से प्यार दुलार मिल या सब पूछा हथिन ना गाना गवावा हथिन। हम एगो पंचों के गाना गा दिए, वार्डो सदस्य के गाना गा दे, पंचायत समितियों के गा दे भैया, हम कोई बड़का नहीं, हमरा से जोन गवावा हथिन ना हम गा दे।
अ, जो वैसे लोग जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, जो नए नए हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
सब कोई के कहेंगे कि मेहनत करिए और मेहनत करके बढ़िए। कहा है कि भैया हम सुता नहीं बा, चार घंटा सुता ही बा आ सवेरे लगा हुआ नहीं कौची हम बनाम कि हमार व्यूअर कम से कम बीस मिलियन या पचास मिलियन होत, आ पब्लिक कैसे खुश होथिन। तब मन करा हुआ गाँव वाला चीज़ बचपन वाला याद कर रही बा, तो कभी बकरी चरावे वाला स्टोरी बना ली बा, कभी कुछ बना ली बा, मतलब सोचते रही बा। अपना राइटर के बताते हैं और म्यूजिक बनवा के गाना गाते हैं, यही सोचते रहते हैं। जितना भी कलाकार हैं सब मेहनत करिए, किसी को गाना चुराइए नहीं। अगर गाना हम चुराएं तो कमेंट करिए आप लोग, गाना किसी को नहीं चुराते भैया। ट्यून जो है ट्यून भी नहीं चुराते हैं। गांव देहात के हमारे माँ बहन शादी विवाह में गाते हैं, वो सब ट्यून गाते हैं जो कि कहीं नहीं पुराना होता है। अब मेरा गाना तो सबको चुरावे की कोशिश करते हैं, लेकिन ना सक्सेस कर पाते हैं सब कोई।
जाते जाते हमारे दर्शकों के लिए दो लाइन कोई ये सॉन्ग जो आपके सावन में आने वाली है।
गाना बोलबम के बहुत <laughs> है, क्या अभी नया नया गाना है। अ, अभी एक रोपनी वाला गीत आया है अ, कि करे पड़तौ धनिया गे रोपनिया गे ई जादो जी के खेत में हे गे, करे पड़तौ धनिया गे रोपनिया गे ई जादो जी के खेत में। बहुत बढ़िया गीत बनाए हैं जो मेरी वाइफ लेके आते हैं लोटा में पानी खाना, शहर वाली हैं, हाफ पहन के, तो हम बोलते हैं कि कैसन मेहरी दिहल ए राम जी, आ करे नया बेज कर रोपनिया, हज खाना
में अलाबइए राम जी, बर्गर पिज्जा चाउमीनिया, इस टाइप का गीत है, सब देहाती है।
क्या बात है, बहुत अच्छा। तो एक छोटा सा मुलाकात था हमारे साथ, जो अ, कहें तो bildrwa ke papa यूट्यूब पे सबसे ज़्यादा फेमस हैं और इनका जो नाम है कहें तो दर्शक सर्च करके यूट्यूब पे देखते हैं। मैंने हम मैं हमेशा ही आप सब लोगों से कहता आया हूँ कि कोई नए interview में आपको मिलाऊंगा, कोई शख्स या शख्सियत, वो आप भी बन सकते हैं, लेकिन आपके अंदर जुनून होना चाहिए आपके सपनों की उड़ान के लिए, आपके अंदर जुनून होना चाहिए आपके कामों के प्रति। जुनून था और अभी भी लगन है इनका लगातार कि बस वक्त के साथ आगे बढ़ते जाना है और ख़ुद का एक नया पहचान बनाना है। फिर मिलेंगे किसी नए interview में जहां कोई शख्स होगा और कोई शख्सियत होगा जिसकी एक अलग पहचान होगी, शायद आप भी हो सकते हैं। मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।